राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, national commission for backward classes, और इस तरह की जो संस्थाएं हैं, चाहे वो आपकी राष्ट्रीय स्तर की हो या अंतर्राष्ट्रीय स्तर की हो, इनसे आपके एग्जाम में, चाहे वो आपका सिविल सर्विस का एग्जाम हो या स्टेट PCS का एग्जाम हो या वनडे एग्जाम हो, इन सब में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जा रहे हैं। और मैं आप लोगों से इसीलिए कहता भी हूँ कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके कम से कम चार से पाँच साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखा करिएगा, उन्हें पढ़ा करिएगा और समझा करिएगा। और इससे क्या रहेगा कि आप लोगों को मालूम चलेगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कहाँ आपको ध्यान देने की ज़्यादा जरूरत है। तो आज हम लोग राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और इस क्लास को देखने के बाद इतना यकीन के साथ कह सकता हूं कि अगर ओबीसी आयोग से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आप लोग उसका आंसर दे पाएंगे, बड़े आसानी से दे पाएंगे। और आप देखेंगे वैसे इसकी स्थापना अगर हम लोग बात करें ना राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की, तो 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हो गई थी। कब? 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे में। लेकिन ऐसे संवैधानिक दर्जा मिला था 2018 में, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर आप लोग नई दिल्ली में देखने को मिलता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो आप देखेंगे कि 102वां जो संवैधानिक संशोधन था, कौन सा? 102वां संविधान संशोधन अधिनियम 2018 राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है। अगर आप लोगों से क्वेश्चंस पूछे कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन के द्वारा मिला था, तो 102वां आप लोगों को याद रखना है। कब की बात है? 2018 की बात है। अब आप लोग कहोगे कि संवैधानिक दर्जा क्या होता है, संवैधानिक संस्थान क्या होती है, तो आपको बता दूं संविधान के किसी अनुच्छेद में अगर किसी संस्था की स्थापना की बात कही गई है, उसकी बात करी गई है, तो आप देखिए वो संवैधानिक संस्था कहलाती है। और अगर आर्टिकल आप लोग 338 बी उठा के देखें तो इसमें आप लोगों को पिछड़ा वर्ग आयोग की बात की गई है, उससे संबंधित है आपका। और इसे सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के बारे में शिकायतों तथा कल्याणकारी उपायों की जांच करने का अधिकार प्राप्त है। और ओबीसी जाति की अगर आप लोग देखें ना तो 50% से ज्यादा आपकी ओबीसी जनसंख्या है पिछड़ा वर्ग लोगों की। और इससे पहले एनसी सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के तहत एक सांविधिक निकाय था पहले शुरुआत में, ठीक है। अगर इसकी पृष्ठभूमि की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 1950 और 1970 के दशक में काका कालेलकर, ये जरूर नाम याद रखिए, बीपी मंडल की अध्यक्षता में क्रमशः दो पिछड़ा वर्ग आयोगों की नियुक्ति की गई थी। काका कालेलकर आयोग को प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग के रूप में भी आप लोग जानते हैं। और उन्नीस सौ बानवे आता है, फिर उन्नीस सौ बानवे के इंदिरा साहनी मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को निर्देश दिया था कि वह लाभ और सुरक्षा के उद्देश्य से विभिन्न पिछड़े वर्गों के समावेशन और बहिष-, बहिष्करण पर विचार करने तथा जांच एवं सिफारिश के लिए एक स्थायी निकाय का गठन करे। ये उन्नीस सौ बानवे की बात हो रही है। और इस निर्देश के अनुपालन में संसद ने उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम पारित किया और NCBC का गठन किया, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया। ये एक्ट कौन सा है? उन्नीस सौ तिरानवे का है, ये याद रखिएगा। फिर आप देखते हैं कि 2017 में एक सौ तेईसवां संविधान संशोधन विधेयक संसद में प्रस्तुत किया जाता है। अब आप लोग कहोगे कि एक सौ तेईसवां संविधान संशोधन विधेयक है और वो आप देखते हैं कि एक सौ दोवां संविधान संशोधन अधिनियम है, इन दोनों में फर्क क्या रहता है? तो विधेयक आप देखते हैं कि जब राज्यसभा लोकसभा में कोई प्रस्ताव आता है तो वो क्या कहलाता है? विधेयक कहलाता है। जैसे ही राज्यसभा लोकसभा से पारित होता है और उस पर राष्ट्रपति की सहमति मिलती है, वो कानून बन जाता है। और आप देखते हैं जो कानून बनते हैं उनकी संख्या कम आप लोगों को देखने को मिलती होगी। अब आप देखिए एक सौ तेईसवां संविधान संशोधन विधेयक है और वो एक सौ दोवां संविधान संशोधन अधिनियम है, क्योंकि हर प्रस्ताव पास हो जाना ये मुमकिन भी तो नहीं है, हर विधेयक का कानून बन जाना ये संभव भी तो नहीं है, कई रिजेक्ट हो जाते हैं, पास नहीं हो पाते हैं, तो इसी की बात हो रही है। तो एक सौ तेईसवां ये संविधान संशोधन विधेयक था, ये भी याद रखिएगा। और इसमें पिछड़े वर्गों के हितों को अधिक प्रभावी ढंग से संरक्षित किया जा सके इसके लिए विधेयक लाया गया था। अगस्त 2018 में इस विधेयक को राष्ट्रपति की सहमति मिली और NCBC को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को। और संसद द्वारा एक अलग विधेयक विधेयक पारित कर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे को निरस्त कर दिया गया और अतः उन्नीस सौ तिरानवे का अधिनियम अब अप्रासंगिक हो गया है, क्योंकि अब आप देखिए संवैधानिक दर्जा मिल चुका है तो अलग ही बात हो गई। अगर हम लोग राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की संरचना की बात करें कि इसमें कौन-कौन शामिल रहता है, तो आप देखेंगे कि आयोग में 5 सदस्य होते हैं, जिसमें अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और 3 अन्य सदस्य शामिल होते हैं। एक तो अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है, 3 अन्य सदस्य होते हैं। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित और उस, उनके, उसके मुहरयुक्त आदेश द्वारा होती है। अगर आपसे डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ लेता है कि राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग के अध्यक्ष, सदस्य और उपाध्यक्षों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, उपराष्ट्रपति। तो आप लोग लगा देंगे राष्ट्रपति, ठीक है। अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और अन्य सदस्यों के पद की सेवा शर्तें तथा कार्यकाल का निर्धारण भी राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। इनकी संरचना आप लोग देखें तो उपाध्यक्ष हो गया, सदस्य हो गया, अध्यक्ष के नीचे इस सदस्य हो गया, सदस्य हो गया, सचिव भी होता है। ये आप देखिए प्रशासन खंड, उप सचिव, अवर सचिव, अनुभाग अधिकारी, लेखा अधिकारी, और आप देखते हैं कि ये आप लोगों को यहाँ अनुसंधान खंड, संयुक्त निदेशक, अनुसंधान अधिकारी टू, अनुसंधान अन्वेषण चार आप लोगों को एक तरह से देखने को मिलेंगे। अब आप देखिए संवैधानिक प्रावधान की बात करें तो अनुच्छेद 340 अन्य बातों के साथ साथ सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करने, उनके पिछड़ेपन की स्थितियों को समझने और उनके सामने आने वाली कठिनाइयों को दूर करने के लिए सिफारिशें करने की आवश्यकता से संबंधित है। 102वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में दो आए नए अनुच्छेदों, एक 338 बी और 342 ए को, 338 बी है और 342 ए है, को जोड़ा गया। यह संशोधन अनुच्छेद 366 में भी कुछ परिवर्तन करता है। अनुच्छेद 338 बी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों से संबंधित शिकायतों और कल्याणकारी उपायों की जांच करने के लिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को अधिकार प्रदान करता है। अनुच्छेद 342 ए राष्ट्रपति को विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से विशिष्ट वर्गों को निर्दिष्ट करने का अधिकार प्रदान करता है और इन वर्गों को निर्दिष्ट करने के लिए वह संबंधित राज्य के राज्यपाल से परामर्श कर सकता है। हालांकि यह पिछड़े वर्गों की सूची में संशोधन किया जाना है तो इसके लिए संसद द्वारा अधिनियमित कानून की आवश्यकता होती है। क्या होती है? आवश्यकता होती है। ये भी आप देखेंगे। और इसकी अगर हम लोग शक्तियों और कार्यों की बात करें तो क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसकी स्थापना किसी उद्देश्य के लिए तो की गई होगी, कोई काम तो होगा इसका। NCBC सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को संविधान या किसी अन्य कानून के तहत प्रदत्त संरक्षण उपायों के क्रियान्वयन का मूल्यांकन करने हेतु संबंधित सभी मामलों की जांच एवं निगरानी करता है। सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के सामाजिक आर्थिक विकास में भाग लेता है तथा सलाह देता है और संघ एवं किसी भी राज्य के अंतर्गत उनके विकास की प्रगति का मूल्यांकन करता है। यह आयोग सुरक्षा उपायों के क्रियान्वयन पर अपनी वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है और इसके अलावा आयोग जब भी उचित समझे अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को प्रस्तुत कर सकता है और राष्ट्रपति द्वारा संसद के प्रत्येक सदन का समक्ष यह रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है। और इस तरह की कोई भी रिपोर्ट या उसका कोई भी कोई हिस्सा जो किसी भी राज्य सरकार से संबंधित हो कि एक प्रति राज्य सरकार को भेजी जाएगी। और आप देखेंगे कि NCBC सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के संरक्षण, कल्याण एवं विकास तथा उन्नति के संबंध में ऐसे अन्य कार्यों का भी निर्वहन करता है जिन्हें संसद द्वारा बनाए गए कानून के प्रावधानों के अधीन राष्ट्रपति द्वारा विशेष रूप से उल्लिखित किया गया हो।
और किसी भी मामले पर सुनवाई के दौरान इसे दीवानी न्यायालय की समान शक्तियां भी प्राप्त हैं। किसे? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को। जो पुराना राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग था, जो नया है, नया आयोग पुराने स्वरूप से किस प्रकार अलग है ये भी देख लीजिए। नए अधिनियम ने यह स्वीकार किया है कि पिछड़े वर्गों को आरक्षण के अलावा विकास की भी आवश्यकता है। अधिनियम में सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों के विकास और विकास प्रक्रिया में नए NCBC की भूमिका से संबंधित प्रावधान भी किए गए हैं। और आप देखते हैं कि नए NCBC को पिछड़े वर्गों की शिकायतों के निवारण का अतिरिक्त कार्य भी सौंपा गया है। अनुच्छेद 342 ए पिछड़े वर्गों की सूची में किसी भी समुदाय को शामिल करने या हटाने के लिए संसदीय सहमति की अनिवार्यता को अधिक पारदर्शी बनाता है। और सूची समावेशन में आप देखें, आरक्षण के अलावा यह विकास एवं कल्याण के सभी मानदंडों को में समानता के प्रति प्रत्येक समुदाय के व्यापक तथा समग्र विकास एवं उन्नति को आवश्यक भी बनाता है। तो ये आप देखें कि किसका राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की कहानी है। तो इस तरह की संस्थाओं के बारे में हम लोग बात करते रहते हैं और एक सूची बनी हुई है महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से, तो उसमें सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी संगठनों से संबंधित, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। कोई आपका सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग मुझे बता सकते हैं। क्या कर सकते हैं? बता सकते हैं।